दोस्तों, कोई भी CRT TV को ऑन करने के बाद में उसका पीछे की साइड से अगर साउंड आता है तो आपको सबसे पहले उसका पीछे का कवर को खोल लेना है और उसका पिक्चर ट्यूब में एक कैप लगा हुआ रहता है। ये कैप अगर ख़राब हो जाता है या फिर यहाँ पर कार्बन जम जाते हैं तो यहाँ से हमारा स्पार्किंग होता है और स्पार्किंग का साउंड सुनाई देता है। तो ये कैप को चेंज कर देने से ये जो प्रॉब्लम होता है ये हमारा सॉल्व हो जाता है। ये जो कैप होता है ये आपको दस या पंद्रह रुपये में मिल जाएगा इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान पर। तो आपको क्या करना है, ये कैप को ही चेंज कर देना है। इसको चेंज करते समय एक ध्यान रखना है, यहाँ पर हमें हाई वोल्टेज का खतरा रहता है, क्योंकि ये जो कैप होता है ये हमारा EHT के साथ में कनेक्शन होकर रहता है। ये जो EHT होता है ये हमारा हाई वोल्टेज प्रोड्यूस करता है। तो इसको खोलते समय अच्छे से इसको अर्थिंग के साथ में शॉर्ट करके खोलना पड़ेगा। उसके बाद में इसका जो जगह होता है जहाँ पर इसका पॉइंटर रहता है उसको आपको अच्छे से थिनर से साफ़ करना पड़ेगा। उसके बाद में ये नया कैप को लगाना पड़ेगा और इसके बाद में हमारा टीवी में स्पार्किंग का जो प्रॉब्लम होता था वो सॉल्व हो जाएगा।